आज मेरे किचन में बनने वाला है गुजरातियों का फेवरेट थेपला। तो थेपला बनाने के लिए सारे साधन सामग्री में लेके आ गई हूँ। मेथी की भाजी के बिना थेपला अधूरा है। तो थेपला बनाने के लिए हमें मेथी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने पुरानी वाली मेथी ले ली है और उसके अंदर थोड़ी सी नई वाली भी डाल दी है और उसे अच्छे से धो लिया है दो से तीन बार। मेथी के ऊपर बहुत सारी मिट्टी और धूल होती है तो उसे बराबर से धोना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए मैंने मेथी को दो से तीन बार अच्छे से धो लिया है और अब ले लिया है एक किचन टाल और इसके ऊपर मैं ये मेथी की भाजी डाल दूँगी ताकि जो एक्सेस वाटर है वो सोख हो जाए और मेथी हमारी अच्छे से ड्राई हो जाए। और अब मैं लेके आ गई हूँ हरा वाला धनिया। मार्केट में अभी बहुत सस्ता मिल रहा है तो मैं थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में लेके आई थी और इसे इस तरह डिब्बे में स्टोर कर लिया था। इसे मैं धोके स्टोर नहीं करती हूँ। अगर आप इसे धोके स्टोर करोगे तो ये मुरझा जाते हैं। अगर आपको फ्रेश रखना है तो ऐसे ही रख दें और जब भी आपको यूज़ करना है तभी आप उसे धो लें। तो धनिया को भी मैंने अच्छे से धो लिया है दो से तीन बार और अब मैं लेके आ गई हूँ एक बड़ी सी परात और अब परात के ऊपर रख दी है एक छलनी और उसके अंदर डाल देंगे आटा। तो यहाँ पे मैंने गेहूँ का आटा लिया है बारीक वाला, जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन कटोरी गेहूँ का आटा लिया है और उसे छान लिया है। और अब ले लेंगे एक कटोरी भर के बाजरे का आटा, उसे भी मैंने छान लिया है। बाजरे के आटे से जो थेपला है एकदम सुपर सॉफ्ट बनता है तो बाजरे का आटा ज़रूर डालें। अब इसके अंदर मसाले कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया है, एक चम्मच हल्दी ली है कलर के लिए और एक चम्मच भर के मैंने ली है अजवाइन, उसे मसल के हम डाल देंगे। अजवाइन से थेपले का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है तो अजवाइन ज़रूर डालें। अब इसके अंदर मैंने डाल दिए हैं तिल। तो तिल मैंने थोड़े से ज़्यादा डाले हैं, छः से सात चम्मच, क्योंकि तिल मुझे बहुत ही पसंद है और तिल से ये जो थेपले हैं देखने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो तिल थोड़े से ज़्यादा लेंगे और लास्ट में मैंने ली है कसूरी मेथी तो एक चम्मच जितनी कसूरी मेथी ली है उसे भी मैंने मसल के डाल दिया है। और यहाँ पे हमारी मेथी भी ड्राई हो गई है तो उसे ले लेंगे, उसे हम चॉप कर लेंगे। और यहाँ पे जो धनिया है उसकी डंठल मैंने अलग कर ली है, उसे फेंकना नहीं है, उसका यूज़ हम आगे करने वाले हैं। तो चलिए मेथी और ये जो धनिया है उसे एकदम बारीक बारीक चॉप कर लेते हैं। यहाँ थेपले के अंदर मैं मेथी और धनिया डाल रही हूँ, आप चाहो तो पालक भी ले सकते हो, इससे भी थेपला बहुत ही बढ़िया बनता है। यहाँ पे मैंने सब कुछ चॉप कर लिया है और अब ले लेते हैं एक मिक्सचर जार और उसके अंदर डाल देंगे धनिया की डंठल और दो मुट्ठी भर के हरा लहसुन और उसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा पानी और उसे चला लेंगे। धनिया की डंठल के अंदर भी बहुत सारे गुण होते हैं, लेकिन हम उसे फेंक देते हैं, लेकिन इस तरह करने से उसका यूज़ भी हो जाएगा और ये जो हमारा थेपला है वो भी बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे मैंने उसे क्रश कर लिया है और फिर से थोड़ा सा पानी डाल के फिर से उसे क्रश कर लेना है ताकि एकदम बारीक पेस्ट बन जाए।
तो चलिए सारी चीज़ें हमारी रेडी हो चुकी हैं। अब गूंथ लेते हैं आटा। तो आटे के अंदर थोड़ा सा ऑयल लेंगे। तो इसके अंदर मैंने तकरीबन तीन से चार चम्मच जितना ऑयल डाला है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। हाथों से बराबर मसलते हुए इसे बराबर से मिक्स करना है। सब कुछ बराबर से मिक्स हो जाए, उसके बाद हम बाकी चीज़ें इसके अंदर ऐड करेंगे। तो चलिए अच्छे से मिक्स हो गया हमारा आटा और अब इसके अंदर डाल देंगे दो चम्मच भर के अदरक और मिर्च का पेस्ट, लहसुन और धनिया की डंठल वाला पेस्ट भी डाल देंगे, मेथी की भाजी और धनिया और चार से पाँच चम्मच लेंगे दही। तो यहाँ पे दही मैंने मीडियम खट्टा लिया है और इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। दही की वजह से आटा तो हमारा ऑलमोस्ट गूंथ जाएगा, हमें यहाँ पे थोड़ा सा ही पानी लगेगा। तो ये जो जार है उसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है, चार से पाँच चम्मच जितना, और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटा गूंथ लेंगे। आटा यहाँ पे हमें एकदम सॉफ्ट भी नहीं गूंथना है और एकदम हार्ड भी नहीं, हमें पराठे के जैसा आटा यहाँ पे गूंथ लेना है। तो यहाँ पे हमें ज़रूरत लगे तभी पानी ऐड करना है। यहाँ पे मैंने तकरीबन पाँच से छः चम्मच जितना पानी ऐड किया है और ये देखिए हमारा आटा गूंथ के एकदम रेडी है। और अब इसे ढक के रेस्ट करने के लिए रख देंगे दस मिनट के लिए। तो चलिए दस मिनट हो चुके हैं और मैं थोड़ा बहुत काम निपटा के आ गई हूँ। यहाँ पे हमारा आटा भी एकदम रेडी है। उसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा तेल, एक चम्मच जितना, और उसे अच्छे से मसल लेंगे। इस तरह करने से थेपले हमारे एकदम सॉफ्ट बनते हैं। आटे को जितना मसलोगे उतने हमारे थेपले सॉफ्ट बनेंगे। तो चलिए अब आटे में से लोइया निकाल लेते हैं। जितना बड़ा थेपला आपको बनाना है उतनी बड़ी लोइया निकाल लें। तो पहले से ये लोइया हमें रेडी करके रखनी है, क्योंकि इसके अंदर हमने बाजरे का आटा डाला था तो हाथों में चिपकेगा। तो बारी बारी हम लेंगे तो बारी बारी हमारे हाथ गंदे होंगे। तो इसीलिए पहले से इस तरह लोइया बना के रखेंगे तो हमारे हाथ गंदे नहीं होंगे और हमारा काम आसान हो जाएगा। लोइयों के ऊपर मैंने थोड़ा सूखा आटा छिड़क दिया है ताकि हाथ में बिल्कुल भी ना चिपके। तो ये देखिए बिल्कुल भी हाथ में नहीं चिपक रहा है और इस तरह उसका पेड़ा बना के उसे हम बेल लेंगे। थेपला हमें एकदम पतला भी नहीं बेलना है और बहुत मोटा भी नहीं बेलना है, इसे हमें मीडियम साइज़ का बेलना है। थेपला बहुत पतला होगा तो कड़क हो जाएगा और मोटा होगा तो थोड़ा सा कच्चा लगेगा। तो ये देखिए इस तरह का थेपला हमें बेलना है, बहुत मोटा भी नहीं और बहुत पतला भी नहीं। तो एक थेपला मैंने बेल के रेडी कर लिया है और यहाँ पे हमारा तवा भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो तवे के ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल लगाने से तवा हमारा नॉन स्टिकी बन जाएगा और थेपला उसके ऊपर चिपकेगा नहीं। तो इस तरह ऑयल लगाने के बाद उसके ऊपर डाल देंगे थेपला। थेपले को एक तरफ से एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेना है और उसे पलट लेना है। पलटने के बाद फिर से उसे एक डेढ़ मिनट के लिए पकाना है और उसे फिर से पलट लेना है और फिर उसके ऊपर डाल देना है थोड़ा सा ऑयल और इस तरह थोड़ा थोड़ा ऑयल डाल के उसे हमें अच्छे से सेक लेना है। फ्लेम हमारी मीडियम होनी चाहिए। फ्लेम अगर हाई होगी तो हमारा थेपला जल जाएगा और अगर फ्लेम हम एकदम लो रखेंगे तो हमारा थेपला बहुत ही कड़क बनेगा।
तो फ्लेम का यहाँ पे खास ध्यान रखेंगे। तो ये देखिए हमारा एक थेपला रेडी हो चुका है और यहाँ पे दूसरा थेपला मैंने डाल दिया है। पहला थेपला हो या फिर रोटी हो या फिर पराठा हो, कुछ भी हम बनाते हैं, लेकिन पहला जो बनाते हैं वो एकदम परफेक्ट नहीं बनता है, क्योंकि तवे का टेम्परेचर एकदम सेट नहीं हुआ होता है। तवा अच्छे से गर्म हो जाए, उसका टेम्परेचर सेट हो जाए, तभी हमारा ये जो थेपला है या फिर पराठा अच्छे से बनता है। आपके साथ भी ऐसा ही होता है, अगर होता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो चलिए सारे थेपले हम सेक लेते हैं। बाजू में मैं बेलती जा रही हूँ और साथ में साथ में मैं इसे सेकती भी जा रही हूँ। थेपला हम सब गुजरातियों को बहुत ही अच्छा लगता है। हम इसे breakfast में भी खा सकते हैं, लंच और फिर डिनर में भी खा सकते हैं। तो मैं इसे कभी-कभी breakfast में भी बनाती हूँ और कभी-कभी लंच या फिर डिनर में भी बनाती हूँ। तो आज मैं इसे लंच में बना रही हूँ। हम लॉन्ग ट्रैवल पे जा रहे हैं, पिकनिक पे जा रहे हैं या फिर विदेश भी जा रहे हैं, तभी भी हमारी बैग में आपको थेपला मिल जाएगा, क्योंकि ये हम सबका ऑल टाइम फेवरेट स्नैक्स है। थेपला खाने में टेस्टी तो लगता ही है, साथ में हेल्दी भी है और इसे आप दो से तीन दिनों तक स्टोर करके रख सकते हो। तो अगर आप लॉन्ग जर्नी पे जा रहे हो तो थेपला आपके पास है तो आपको भूखा नहीं सोना पड़ेगा। अगर आपको कुछ चीज़ नहीं पसंद है बाहर की तो आप थेपला खा के भी अपना पेट भर सकते हो। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा थेपला बन रहा है और इस तरह मैंने सारे थेपले रेडी कर लिए हैं। तो ये देखिए कितने सारे थेपले मैंने बना लिए हैं। हम लंच में तो खाएंगे ही और साथ में मैं सुबह breakfast में भी इसे खाऊंगी चाय के साथ, क्योंकि मुझे गर्म थेपले से अच्छा ठंडा थेपला लगता है और दूसरे दिन चाय के साथ तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए एक थेपला आपको मैं दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट बना है। तो ये देखिए आपको देखते ही समझ में आ रहा होगा कि कितना सॉफ्ट थेपला बन करके रेडी है। मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितना इजीली टूट रहा है। तो है ना एकदम सॉफ्ट थेपला। तो आप भी घर पे एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए अब थेपले को सर्व कर लेते हैं। तो थेपले के साथ मैंने लिया है दही, गुड़, आम का मुरब्बा और प्याज। थेपले के साथ सब कुछ अच्छा लगता है, लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है चाय। और आप भी एक बार चाय के साथ ट्राई करना, चाय के साथ थेपला बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आपको आज की ये recipe कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।